नमशवार दोस्वाप शबी का बहुत बहुत स्वागते दोस्वां अंदर ये अंदर आपके लिए एक गढ्डे खोज रहे हैं इस नाम का इंशन जैंथ दोस्वाँ दोस्वाम आप शबी को बता दे कि ये व्यक्ति शेयाफ हो जाई शावधान कि दोसों यह व्यक्ति आप शबी के जिवनकाल के लिए बहुती बड़ा खतरा है जिया दोसों आप शबी को बता दे कि यह इंशान कोई गयर नहीं जिया दोसों आप शबी के जिवनकाल में रहने वाले आपके शमिप के ही इनसान है जिने आप असी तरह से जानते हैं और दोस्तों आपको बस इस बात की भनक नहीं है कि यह इंशान आपके लिए अंदर ये अंदर गड़े खुद रहे हैं जिन में यह आपको गिरा शके जिया दोस्तों और पिछले शमय में भी दोस्तों इस इस इंसाने आपको बहुत शारे कोटों में डाले हैं लेकिन दोस्तों इस बार का जो शंकट है आप शिवी के लिए जीवन के सबसे बड़े खतरनाग भी शावित हो शकता है तो दोस्तों समय रहते आप हो जाईए शावधान और दोस्तों आज के इस वीडियो को आप शुरू चलिकर अंतर तक देखेगा दोस्तों वीडियो में हम आपको श्वीक्ति के नाम भी बताएंगे नाम के पहले अक्षर श्वीक्ति के बताएंगे जिने दोस्तों जानकर आप शावधान भी हो जाएंगे साले दोस्तों इस वीक्ति को केशिया अपने जुनकाल से निकाल सकते हैं इस बारे में भी बात क सब्सक्राइब दोस्तुरों आने वाला पूरा जीवन के लिए व्यक्ति के कारण आपकी जुनकाल में बहुत सारी परिश्यनिया आती इन्हें व्यक्ति के कारण आपको शुपलतां नहीं मिल रहे हैं और प्रफूशनियां चल रही है आपका मन आशान्त हो गया है आप चाहक वीडियो को एक प्याराशा लाइक जरू करें और कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन से जय हनुमान जरू लिखेगा दोस्तों महापरी हनुमान जी के शुरूमाद आप शुरूबाद आप शुभी को प्राथ होगा जो उनकाल की आपके प्रेशानिया खत्मोंगी जो उनकाल में अच्छा ग्यान जिस जो की दोस्तों आप शुषी को सुनने बहुत ही दावशक है जो दोसों इनने बातों को शुनकर आतों कर आप नियुकाल अने वाली दोबार उन पर विश्वास करना, जीवन की शबशे बड़ी गलती, शबशे बड़ी बेवकूपी होगी, जिया दोसों, तो दोसों आप भी अपनी जुनकाल में इन बातों को याद रखिएगा, जिया दोसों, क्यों दुश्मन है, वह कुछ भी करशकता है, आपको मारने के लिए वह कितने भी हद सक गिर शकते हैं, चाहे उनका वजुद मिड़ जाए, लेकिन दोसों, वह आपको गिराने की चाहर नहीं छोड़ेंगे, जिया दोसों, तो दोसों, भगवान श्री कृष्ण का याज्यान या बात अगा आपको शटिक लगी हो, इन पर एकिन हुआ दोसों, वीडियो को एक प्याराश लाएक जरू करें, और इनके लिए कमेंट बॉक्स मिक दें, जैश्री कृष्णा राधी राधी, तो आई दोसों से के इशाद बात करते हैं, कि वक्त कौन शाब्यक्ति है, जिनके मुझे आपको लगतार परिशानियों का श्रमना करना रहा है, जो आपके जिवनकाल में अंदर-ज़ अंदर घड़े खुद रहे हुए, आपको गड़े में जो गिरा अना चाहता है, सबसे पहस्पे लगतों आपको बिता दे कि अप अनकाल में ही शृपल इंसान बनने की सोच लगते हैं, जो भी आपके मन में आते हैं, दोसों आप कभी भी उन्हें मन में दबा कर नहीं रखते हैं आप अपने परिवार के शाथ बातों को तो शेयर करते हैं जो भी आप अपने जुनकाल में चाहते हैं लेकिन दोस्तों इनके शाथ शाथ जोगी आपके शगे शम्मंदी हैं जो भी आपके पास चाहते हैं जो भी आपके यह आपकी गलती है और इन्हें के कारण दोस्टों आप शुभी की जिवनकाल में जोभी शमस्याय आ रही है यहीं से शुरुआत होती है जिए दोसों आपको बता दें कि शब्से पहले व्यक्ति आपके बारे में जानता है कि आप किस परकार की इंसान है फिर देरे देरे आपके इशात रहकर उनका देखने के नज़रिया बदल जाता है वह आपसे ही जलन्शिल के भावनों से पहुत कुछ करने का प्रयाश करते हैं और दोस्तों आप इन बातों को शमय शमय पर नज़र अन्दाज करते आ कुछे जिवरनकाल में कई लोग आए हैं जो कि आपके शात रहकर आपको दोखा दिये हैं और को यह दोस्तों दोखार श्री किष्ण कहते हैं कि किशी भी इंसान को एक बार माप करकर अच्छा इंसान बन जाओ लेकिन दोस्तों दोबारा उन पर विश्वास करना जीवन की सबसे बड़ी गलती होगी क्यों दोस्तों जो इंसान जे साथ था वह वे शाही रहेगा आप उन पर बिल्कुल ही यकीन करें तो दोस्तों आपको अपने जोनकाल में इन बातों का याद रखना है कि जो भी इंसान आपको कभी भी धोखा दिये हैं कभी भी आपको चल किये तो दोस्तों उस इंसान की आपको एक बार पहचान करना है और उनसे दोस्तों आपको दूर जाना है जैसे दोस्तों आप और उनको अपने जयुनकाल करके तो आ worn बातसब्स आपको नुक्षान होते हैं तो आपको अपने जयुनकाल में इन बातों का ध्यान कुछ रुपया मांगता है जो कोई इंसान for me करा कर texn दोस्तुँ आप उने बिलकुल भी नहीं कहँए जोसे आपकी जोन्सक्री वितना में बाती द्यानवागता है जब भी कोई इसार अपने दुख लेकर venom के पास आ तो दोस्तों उन्हें ना करने की हिम्मत आपके अंदर नहीं होती है लेकिं दोस्तों आप उनके पीछे की बात को छान भी नहीं करते हैं दोस्तों कि आपको दोखा देने के चकर में रहते हैं और फिर दोस्तों सब उनको आप पेसे देते हैं तो दोस्तों फिर कई दुनों के बात आप देखते हैं कि दोस्वों आप उनकी नजरों में बुरे बन चुकी हैं जे दोस्वों आपको अपने जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है कि पेशे से लेंदेन जल्दी आप ना करें तो आज किस दोर में पेशा बहुत ही अच्छा है तो एक तरफ बहुत ही बुरा भी है जे दोस्वों जहां पेशे हमारी उनकी जविक चाहें पूरी करती है वहीं दोस्वों दूसरी और अगर हम किसी को पेशे देते हैं तो दोस्वों हम चाहें कितना भी अच्छा कारी क्यों ना करें हो हम उनकी नजरों में बुरे बन जाते हैं वह हमसे नजरे भी कारी करते हैं तो दोस्तों आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है कि अपने जुनकाल में कोई भी करीबी लोगों शेप पेशे की लेंदेन बिल्कुल भी नहीं करनी है जहां तक होशगे आप शमय उन्हें दिर्शकते हैं यह आपके लिए बहुत ही अच्छे होगी वह पेशे के लिएदेन में आप विल्कुल ही ना पड़े तो दोसों इन बातों को आपने जुनकाल में ध्यान रखें कि यो तोसों एसे ही गलतियां होती हैं जोंकी आपके जुनकाल में आप करते कि जो इनके उपर हो शक्ति है वे शबी कारिया आपके उपर ये करने लगते हैं तो दोस्तों आपको अपनी जुनकाल में इन बातों का ध्यान रखना है दोस्तों आप शबी को बता दें कि इस नाम का इंसान का जो पहला अक्षर है वह है एंची जी एश आर दोसों इन शबी नाम के पहले चर्श में से किसी एक अक्षर जो कि दोस्तों आप शुभी के जुनकाल के शब से बड़े दुश्मन हैं अगर इन नामों के पहले अक्षर में से किसी गवर अगर आपको शक हुआ हो तो दोस्तों यकीन मानिए यही आपकी जुनकाल के सबसे बड़े दुश्मन हैं दोसों में इसनी की इशार्ट बात करते हैं कि के एक सबसे बाद आपको बताधें कि आपके सन्सीय हुई हैं जोब यृसел को अपको प्रयाश करें कोई नई चीजों को पढ़ें, नोई कारियों को करें, इसको पराने दोस्तों आपको बता दें कि जिन लोगों ने आपको उपर चल किया है, उनको उपर आप अब बिश्वात बिल्कुल ना करें, और दोस्तों आने वाले जूनकाल में जितना होश्च के, उनसे कम भात करने की प् कि दोस्तों आपको अपने जूनकाल में अच्छी उपलवधी बिश्वात राक्त होगा, तो दोस्तों अगर आपको इन बातों में सच्छा लेगी हो, तो दोस्तों वीडियो में कमेंट करके जरूर बताईएगा, क्यों दोस्तों हम आप शभी की कमेंट पढ़ते रहते हैं कि अध्य क्रिखवे हैं।